जबलपुर में लोकायुक्त ने सोमवार को जिला सहकारी केंद्रीय बैंक मर्यादित जबलपुर में कार्रवाई करते हुए मुख्य कार्यपालन अधिकारी को बीस हजार रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार अधिकारी पीड़ित से ज्वाइनिंग एवं चार्ज दिलाने के एवज में बीस हजार रुपए की मांग कर रहा था, जिसके बाद लोकायुक्त ने टीम बनाकर आरोपी को ट्रैप कर लिया। जानकारी के अनुसार राधेलाल यादव पिता स्वर्गीय सरजू प्रसाद यादव निवर्तमान समिति प्रबंधक प्राथमिक कृषि शाख सहकारी समिति तलाड मुकाम पोस्ट तलाड तहसील मझौली जिला जबलपुर ने लोकायुक्त से शिकायत की थी कि प्रशासक द्वारा सेवा समाप्त कर दी गई थी, जिसके विरुद्ध माननीय उच्च न्यायालय जबलपुर में याचिका दायर की थी, जिस पर माननीय उच्च न्यायालय द्वारा स्थगन आदेश पारित किया गया। वीरेश कुमार जैन पिता स्वर्गीय हेमचंद जैन बासठ वर्ष मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला सहकारी केंद्रीय बैंक मर्यादित जबलपुर के द्वारा ज्वाइनिंग एवं चार्ज दिलाने के कार्य के एवज में बीस हजार रुपये की मांग की गई थी, जिसकी शिकायत सत्यापन के बाद वीरेश जैन मुख्य कार्यपालन अधिकारी जिला सहकारी केंद्रीय बैंक जबलपुर को उन्हीं के कार्यालय में रिश्वत लेते लोकायुक्त ने ट्रैप कर लिया। कार्रवाई में उप पुलिस अधीक्षक दिलीप झरबड़े, निरीक्षक कमल सिंह उइके, निरीक्षक भूपेंद्र कुमार दीवान व ट्रैप दल के अन्य सदस्य शामिल रहे।
हमारे फरियादी है राधेलाल यादव। ये निवृत्तमान समिति प्रबंधक है प्राथमिक सहकारी समिति तलाड मजोरी के। इनको कुछ समय पहले कार्य से मुक्त कर दिया गया था। इसके विरुद्ध इन्होंने हाई कोर्ट से स्टे लिया है और पुनः सेवा में आने के लिए ये जिला सहकारी केंद्रीय बैंक में पदस्थ है मुख्य कार्यपालन अधिकारी श्री वीरेश जैन, इनसे मिले। इनके द्वारा पुनः पदस्थापना कराने के एवज में बीस हज़ार रुपये की मांग की गई थी। आज हमने इन्हें बीस हज़ार रुपये लेते हुए पकड़ा है, कार्रवाई जारी है।
जबलपुर से आशीष बाथरे की रिपोर्ट।